स्वागत है आपका आपके अपने चैनल आदिते मोटराइड में और आज हम बात करेंगे अपकमिंग यामाहा XSR 155 के बारे में ये जो बाइक है ये आप सबको बहुत पसंद आने वाली है और बहुत से लोग इस बाइक का काफी दिनों से इंतजार कर रहे हैं बात कर लेते ह की प्राइजिंग की तो 1,40,000 रुपे इस बाइक की कीमत रहेगी हाँ हो सकते है कि थोड़ा बहुत प्राइज उपर नीचे हो जाए लेकिन जो प्राइजिंग रहेगी वो इसके तकरीबन ही होने वाली है बाइक का जो लोग से वो बहुत ही शानदार है नेकेड चेलर शेप में LED टेल एट मिलेगी जो की देखने में काफी क्लासी लगती है और इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर मिल जाएंगे हाला कि LED इंडिकेटर देने चाहिए लेकिन यहां पर यहां महां कंपनी थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग करने वाली है बाइक में आपको unibody single seat मिलती है तो आप दो लोग आराम से comfortable locust में travel कर लोगे बाइक का जो handlebar है वो आपको single pipe में आता है clip on handlebars नहीं मिलते है लेकिन यह आपको upright posture में मिलता है तो आप आराम से comfortable locust के ride कर लोगे तो आपको back pain जैसा कोई भी problem नहीं आने वाला है बात कर लेते हैं बाइक के engine के तो बाइक में आपको मिलता है 155cc का liquid cooled SOHC, four valve engine with fuel injection और Yamaha की VVA technology आपको इसमें मिलती है जिसमें आपको 19.3bhp का power मिलेगा और 14.7Nm का torque आपको मिल जाने वाला है और number of gears इसमें आपको कुछ है मिल जाएंगे बाइक के और कुछ features की बात करें तो इसमें आपको full LCD instrument console मिलेग जिसमें आप Bluetooth connectivity भी कर सकते हो और बहुत सारी information यह आपको देदेगा बाइक में आपको 10L का fuel tank capacity मिलेगा तो आप long tour भी इससे अराम से कर सकते हो यह आपको mileage भी अच्छा खासा देदेगी बाइक में आपको front में मिलता है USD fork suspension और पीछे आपको monoshock suspension मिल जाता है 17 inches के alloy wheels आप आपको इस bike के मिलेंगे सामने आपको 100 section 80 का tire मिलेगा और पीछे आपको 140 section 70 का tire मिल जाएगा बाइक में आपको aluminum swing arm मिलता है तो बहुत ही मजबूत है और इस bike का जो frame है वो delta box frame है तो आपको बहुत ही मजबूत bike का frame मिल जाता है dual disc with dual channel ABS में आपको यह bike मिल जाएगी और बारती बजार में launch होने वाली है बाकी दोस्तों आप comment करके ज़रूर बताना कि यह bike आपको कैसी लगती है और क्या यह bike अगर आती है तो क्या आप इसको लेना पसंद करोगे की नहीं तो मैं देखिए आप सभी को यह video पसंद आई होगी और अगर आपको यह video पसंद आई ह हो तो subscribe करके bell icon दबा दो क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही videos लाता रहता हूँ अब एक लिए thanks till then wait for my new upcoming videos